Hello dear student hello dear student good morning. देखो बच्चों, हम बात कर रहे थे गति से संबंधित ग्राफों के बारे में। इससे पहले हमने दूरी और समय graph पढ़ा था। जब हम एक्स एक्सिस पर दूरी को और वाई एक्सिस पर टाइम को लेते हैं तो ये डिस्टेंस टाइम graph कहलाता है और डिस्टेंस टाइम graph speed को बताता है। उसी प्रकार आज हम एक नए graph velocity time graph के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए स्टूडेंट, वेलोसिटी टाइम graph जब हम एक्स एक्सिस पर वेलोसिटी को और वाई एक्सिस पर टाइम को रिप्रेजेंट करते हैं तो इससे जो graph प्लॉट होता है वो वेलोसिटी टाइम graph कहलाता है। देखिए स्टूडेंट, क्योंकि हम जानते हैं वेलोसिटी और टाइम में एक रिलेशन है जो एक्सेलरेशन को बताता है, यानी कि rate of change of velocity in per unit time is called acceleration. इसलिए acceleration velocity time graph acceleration को ही रिप्रेजेंट करता है, या एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए वेलोसिटी टाइम graph प्लॉट किया जाता है। आगे बात करते हैं स्टूडेंट graph के बारे में। ये देखिए, यहाँ पे मैंने एक वेलोसिटी टाइम graph रिप्रेजेंट कर रखा है। इधर हमने एक्स एक्सिस पर टाइम को, वाई एक्सिस पर वेलोसिटी को, कि वेलोसिटी हमने किलोमीटर पर आवर में ली है और टाइम आवर में लिया है, क्योंकि आप जानते हैं velocity rate of change of displacement per unit time होती है। इसकी यूनिट मीटर पर सेकेंड या किलोमीटर पर सेकेंड या किलोमीटर पर आवर हो सकती है। देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर समझने की बात यह है कि हमने 40 किलोमीटर पर आवर पर इस प्रकार से graph ले रखा है। तो आप देख रहे हैं कि 40 किलोमीटर पर आवर पर जो ए बी पॉइंट है, ये, ये जो ए, ये वाली लाइन है जो 40 किलोमीटर पर आवर है, ये मूल बिंदु से होती हुई लाइन यानी कि एक्स एक्सिस के समांतर है। समांतर हम इस प्रकार की लाइनों को कहते हैं। तो आप देख रहे हैं ये लाइन इस लाइन के समांतर है और वाई एक्सिस पर जो 40 किलोमीटर पर आवर हमने लिया है वो एक्स एक्सिस पर इस प्रकार से परपेंडिकुलर डाल रहा है। तो एक समान से चल रही किसी गति के लिए वेलोसिटी टाइम graph को रिप्रेजेंट कर रहा है। आगे बात करते हैं, वो मैं, मैं आपको बता ही चुका हूँ कि एक्स एक्स पर हम वेग को लेते हैं और वाई एक्सिस को, वाई एक्सिस पर टाइम को लेते हैं। एक्स एक्सिस पर हमने टाइम लिया है और वाई एक्सिस पर हमने वेलोसिटी को दिखा रखा है। यदि वस्तु एक समान वेग से गतिमान है तो समय के साथ जो समय का graph होता है उसकी ऊंचाई में कोई परिवर्तन नहीं होगा। यदि यूनिफॉर्म मोशन होगी तो इस यहाँ इसकी लेंथ में कोई चेंज नहीं होगा और जो graph प्राप्त होगा वो हमें एक्स एक्सिस के पैरेलल प्राप्त होगा, ये वाला समांतर प्राप्त होगा। आगे बात करते हैं।
एक समान वेग से चल रही किसी वस्तु के वेग तथा समय के गुणनफल से विस्थापन प्राप्त किया जा सकता है, यानी कि वेलोसिटी और टाइम इनके प्रोडक्ट से हम डिस्प्लेसमेंट प्राप्त कर सकते हैं। देखिए स्टूडेंट, हमने देखा कि इस डायग्राम में हमने यदि बात की, graph में हम देखें तो ये देखिए ए और बी, यहाँ पर जो ए बी सी डी बनना है एक चतुर्भुज बनना है। यदि हमने इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना हो तो हम इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालेंगे। चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए हम A B into C D का गुणा करेंगे, जहाँ पे हमें सी डी की जो माप निकालनी होगी वो T two minus T one से निकालनी होगी, यानी कि टी टू में से टी वन को घटाकर हम सी डी मेजर कर सकते हैं। ये देखिए बच्चों, वही बात यहाँ पे कही जा रही है कि टी वन और टी टू के बीच कार द्वारा तय की गई दूरी को ज्ञात करने के लिए टी वन और टी टू के संगत बिंदुओं से graph पर लंब खींचा। देखा आपने इस प्रकार से परपेंडिकुलर खींच रखा है graph पर टी वन और टी टू से। जो 40 किलोमीटर पर आवर के वेग की ऊंचाई T two minus T one की लंबाई ए बी से प्रदर्शित किया गया है, इसलिए हम टोटल जो क्षेत्रफल निकालेंगे एस का तो ए सी इंटू सी डी, तो ए सी इंटू सी डी यानी कि ए सी तो 40 किलोमीटर पर आवर है ही, जो ये वाला दिखा रहा था हमें, इंटू सी डी, और सी डी जो ये वाला था, यहाँ पर टी वन था, यहाँ पर टी टू था, तो T two minus T one hour. अब ये किलोमीटर पर आवर है, ये आवर है तो आवर से आवर कैंसिल, तो ये forty into T two minus T one kilometre हो जाएगा इस ए बी सी डी का क्षेत्रफल। तो इसलिए एक समान रूप से त्वरित गति, त्वरित क्यों? क्योंकि वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। आगे बात करते हैं बच्चों, ये देखिए, माना एक कार के इंजन को जांचने के लिए सीधे मार्ग पर कार को ले जाया जाता है और माना चालक के साथ में बैठा हुआ एक व्यक्ति है जो उसकी स्पीडोमीटर को देख रहा है, तो वो इस प्रकार के पाठ्यांक नोट करता है। समय सेकंड में लिए गए हैं, जहाँ पे पाँच पाँच सेकंड का गैप है। तो कार का वेग मीटर पर सेकंड में zero, two point five, five point zero, seven point five यानी कि टू पॉइंट फाइव का गैप है। किलोमीटर पर आवर में देखें तो जीरो, नाइन, एटीन, यहाँ पे nine nine kilometre per hour का गैप है। तो इसलिए हमने जब हम इस रीडिंग से graph प्लॉट करेंगे तो इस प्रकार का graph हमें प्राप्त होगा। ये देखिए यहाँ पे इस प्रकार से graph जा रहा है 54 तक, तो 54 हमने यहाँ पे लिया है नीचे, इस प्रकार से यहाँ बढ़ रहा है पाँच दस पंद्रह इस प्रकार से। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट, एक इस प्रकार का graph प्राप्त होता है, यानी कि जो छायांकित भाग प्राप्त होता है एक समलंब चतुर्भुज के आकार का प्राप्त होता है। यहाँ पे देखिए स्टूडेंट, हम इस समलंब की आकृति देखें तो ए बी सी डी ये वाला भाग तो एक आयत है, जबकि ए डी ई ये वाला एक त्रिभुज है। तो हम जब इस आकृति में इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे तो वो इस ए बी सी डी ई चतुर्भुज का क्षेत्रफल होगा, जहाँ पे ये A B C D E चतुर्भुज एक समलंब चतुर्भुज है। और ये समलंब चतुर्भुज किस किस से मिलकर बना है? एक आयत से मिलकर बना है और एक त्रिभुज से मिलकर बना है। तो इसको निकालने के लिए हम इस आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। आयत का क्षेत्रफल आप जानते हैं लंबाई गुणा क्या चौड़ाई, ए बी सी डी का क्षेत्रफल धन त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, और त्रिभुज ए डी यानी कि एक बट्टे दो आधार गुणा गया ऊंचाई यानी कि ए डी इंटू डी। तो इस प्रकार से देखिए बच्चों, यहाँ पर हमने ये देखिए, तो इसलिए A B C D E का क्षेत्रफल निकाल रखा है हमने छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए, जहाँ पे आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल धन त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, आयत लंबाई गुणा गया चौड़ाई A B into B C, और त्रिभुज ए डी यानी कि एक बट्टे दो, एक बट ए डी इंटू डी यानी कि आधार गुणा गया ऊंचाई से इसका क्षेत्रफल हम प्राप्त कर लेंगे। उसी प्रकार देखिए स्टूडेंट, हमने देखा कि यदि हम एक समान त्वरित गति की बात करें तो एक समान त्वरित गति में हमें इस graph में इस एक्स एक्सिस की लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, और जो हमें छायांकित भाग प्राप्त हो रहे हैं चतुर्भुज के रूप में प्राप्त हो रहे हैं, वो समांतर चतुर्भुज हो सकता है, आयत के रूप में हो सकता है या समलंब की आकृति के रूप में प्राप्त हो रहे हैं। जबकि एक समान त्वरित गति में किसी भी प्रकार के graph प्राप्त हो सकते हैं। Graph नीचे की ओर हो सकता है, graph zigzag motion में हो सकता है। तो ये असमान त्वरित गति में इस प्रकार से घटता हुआ graph है नीचे की ओर। उसी प्रकार असमान त्वरित गति में इस प्रकार का graph प्राप्त भी हो सकता है, जहाँ पे जिगजैग मोशन होती है, ब्राउनियन मोशन हो रही है, कभी graph ऊपर की ओर बढ़ रहा है, कभी नीचे की ओर, फिर ऊपर फिर नीचे। तो ये असमान त्वरित गति में होंगे। जबकि एक समान त्वरित गति में जो graph प्राप्त होगा वो एक्स एक्सिस के पैरेलल प्राप्त होगा, उस पर टी वन और टी टू एक्स एक्सिस पर लंब होंगे, या वो हमें एक समलंब की आकृति का प्राप्त होगा और छायांकित भाग होगा। तो इस प्रकार से आज हमने बात की एक समान और असमान गति के लिए वेग समय graph, और मैंने आपको बताया कि वेग समय graph को प्लॉट करने के लिए एक्स एक्सिस पर हम टाइम लेते हैं और वाई एक्सिस पर हम वेलोसिटी लेते हैं, और वेग समय graph त्वरण को व्यक्त करता है। धन्यवाद।